हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। कैसे हो आप सब? स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Sara home science education में। आज हम पढ़ेंगे home management. Home management में हम क्या पढ़ रहे थे, हम कल कहाँ तक पढ़े थे? कल हम लोगों ने क्या देखा था, हम किचन के टाइप्स के बारे में पढ़े थे। किचन कितने प्रकार के होते हैं ये देखा था हमने। सबको याद होगा किचन कितने प्रकार के थे, उसमें क्या-क्या यूज किया जाता था, कैसे क्या होता था, सारे चीज़ों के बारे में हम लोगों ने बात किया था अच्छे से कि रसोई के प्रकार क्या होते हैं, किसमें क्या यूज किया जाता है। जैसे क्या दुई दुई द्वीप रसोई, एक दीवार वाली रसोई, दो दीवार वाली रसोई, एल आकार की रसोई, यू आकार की रसोई, ये सारी रसोइयों के बारे में हम लोग बात किए थे। आयताकार रसोई किसमें क्या होता है, कैसे होता है, इसमें दरवाजे कहाँ होते हैं, इन सब चीज़ों के बारे में हम बात कर चुके थे। अब हम क्या देखेंगे आज? आज हम देखेंगे आज हम देखेंगे interior decoration में पर्दा, कर्टन्स के बारे में आज हम बात करेंगे। पहले हम देख लेते हैं इसमें कुछ मेन मेन पॉइंट हैं, क्या-क्या पॉइंट है इस पे ध्यान दे लेते हैं हम। पर्दा, पर्दा क्यों लगाया जाता है, हम पर्दे का यूज, कर्टन्स का यूज क्यों करते हैं, पहले हम इस पर ध्यान दे देते हैं। ये दो चार पॉइंट मेन है, कर्टन्स के यूज क्यों किए जाते हैं, पर्दों का यूज क्यों किया जाता है, इसके बारे में यहाँ पे बताया गया है। पहला क्या है, गोपनीयता एवं एकांतता के लिए पर्दे का यूज हम क्यों करते हैं। गोपनीयता मतलब, गोपनीयता मतलब होता है एकांत स्थान हो जाए जिससे कोई भी काम हो, अगर काम जो हम करते हैं, कुछ काम ऐसे होते हैं जिसको हम सबके सामने कर सकते हैं, लेकिन कोई काम ऐसे होते हैं जिसको आ, क्या करते हैं, गोपनीयता रखा जाता है, उसको छुपा कर किया जाता है। तो यही क्या होता है, जो पर्दे का, जो पर्दे का यूज है वो किस लिए किया जाता है, तो गोपनीयता एवं एकांतता के लिए, एकांतता के लिए और किस एकांत स्थान के लिए, एकांत करने के लिए और किसके लिए किया जाता है, कोई भी चीज़ गोपनीय, गोपनीय रूप से करने के लिए या फिर गोपनीयता दिखाने के लिए पर्दे का यूज किया जाता है। और क्या होता है, प्राकृतिक आपदाओं से बचने के लिए। आज मेरे गर्दन में थोड़ी सी प्रॉब्लम है इसलिए मैं बार-बार ऐसे कर रही हूँ, डोंट माइंड। क्या है, प्राकृतिक आपदाओं से बचने के लिए, प्राकृतिक आपदाओं में क्या आता है, धूल, धूप, बारिश, तेज हवा, प्रकाश, इन चीज़ों से बचने के लिए हम क्या करते हैं, पर्दों का यूज करते हैं। प्राकृतिक आपदाओं में क्या आ जाएगा, प्राकृतिक आपदाओं में वर्षा आ जाएगी, धूल हो गया, धूप हो गया, तेज रोशनी जो सूर्य की धूप आता है वो हो गया, ये सब क्या होता है, इन सब चीज़ों से बचने के लिए भी पर्दों का यूज किया जाता है। और क्या है, विविधता लाने के लिए, सौंदर्यवर्धन के लिए। सौंदर्यवर्धन मीन्स क्या होता है, सुंदरता को बढ़ाने के लिए।
हमें अपने रूम की जब सुंदरता बढ़ानी होती है, अपने घर का डेकोरेशन करते हैं तो उसमें पर्दे भी आ जाते हैं। पर्दे क्या करते हैं, हमारे घर की सुंदरता को बढ़ाते हैं, कई गुना तक बढ़ा देते हैं। जिस टाइप के हम पर्दों का यूज करते हैं उसी प्रकार से हमारे घर की सुंदरता बढ़ जाती है। तो एक हो गया सौंदर्यवर्धन के लिए। दूसरा क्या है, विविधता के लिए। विविधता में क्या आ जाएगा कि एक ही तरह के हम अगर डेली डेली एक ही तरह के पर्दे यूज़ करेंगे, कोई ओकेजन हुआ, कोई भी पार्टी शादी कुछ भी हुआ, अगर वही पुराने पर्दे हम यूज़ करें, जैसे जो पर्दे हम डेली यूज़ करते हैं वही किसी भी अवसर पर कोई भी त्यौहार हो उस पर यूज़ करें तो वो क्या होगा, तो एक ही रूप रहेगा। जैसे हमारा घर कल लगता था वैसे आज लगेगा। लेकिन क्या होगा कि यहाँ पे विविधता को दिखाने के लिए हम ओकेजन में कोई त्यौहार हो, पार्टी हो, तो अलग-अलग टाइप के हम जब पर्दों का यूज़ करते हैं तो वो क्या दिखाता है, विभिन्नता को दिखाता है, विविधता को दिखाता है। और क्या करता है, सौंदर्य तो बढ़ाता ही बढ़ाता है, लेकिन उसके साथ साथ क्या होता है, विविधता को भी दिखाता है। अगला क्या है, मनोभाव को दिखाता है, मनोभाव को प्रदर्शित करता है। जैसे वस्त्र को पहनते हैं जब एक जो पर्सन है, एक व्यक्ति है, उसकी पर्सनालिटी, उसका व्यक्तित्व किससे हम आंक सकते हैं, उसके द्वारा पहने गए वस्त्रों से उसके बारे में बहुत कुछ बताया जा सकता है। उसी तरह से क्या होता है, जिस घर में जिस टाइप के पर्दे यूज़ किए जाते हैं, पर्दों से भी उसकी क्या होती है, मनोभाव, मनोदशा को व्यक्त किया जा सकता है। ये तो हो गया <clears throat> पाँच पॉइंट क्या है पर्दे यूज करने के, पर्दे हम क्यों यूज करते हैं, इसके ये पाँच पॉइंट है। क्या है, गोपनीयता एवं एकांतता है, दूसरा प्राकृतिक आपदाएँ, तीसरा सौंदर्य है, चौथा विविधता है और पांचवा क्या है, मनोभाव को दिखाता है। अब हम क्या देखेंगे, पर्दे का अगर हम चुनाव कर रहे हैं तो हम क्या देखेंगे, किस टाइप के पर्दे कहाँ पर यूज करना चाहिए, इसमें ये देखेंगे। इसमें भी कुछ मेन मेन पॉइंट ली हूँ मैं, इसको देख लेते हैं, फिर आप देखेंगे अपन क्या देखेंगे, फिर फिर देखेंगे टाइप्स ऑफ कर्टन्स, कर्टन्स के प्रकार के बारे में देखेंगे। यहाँ से क्वेश्चन पूछा गया है, यहाँ से तो यहाँ से तो बहुत कम क्वेश्चन पूछे जाते हैं, कभी कभार पूछ लिए जाते हैं, लेकिन जो पर्दे के प्रकार हैं, जो कर्टन्स के प्रकार हैं, टाइप हैं, वहाँ से काफ़ी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो अभी हम यहाँ देख लेते हैं क्या होता है, पर्दे हमेशा पक्के रंग के लेने चाहिए। क्या क्या पॉइंट ध्यान में रखना है पर्दे का सिलेक्शन करते टाइम, पर्दे को परचेज करते समय हमें किन किन चीज़ों का ध्यान रखना होगा, इन बातों पर डिस्कस करेंगे। पहला क्या है, पर्दे हमेशा पक्के रंग के होने चाहिए। जो भी पर्दा, जो भी कर्टन्स हम लेने गए हैं वो क्या होना चाहिए, उसका रंग पक्का होना चाहिए। क्यों होना चाहिए, क्योंकि बार बार हम उसको धुलते हैं वो गंदा हो जाता है, उसको हम धुलते हैं, अगर उसका कलर पक्का नहीं होगा तो वो छूट जाएगा और क्या होगा, कर्टन्स जो पर्दा होगा वो ख़राब हो जाएगा। तो क्या रखना है ध्यान, पर्दे हमेशा पक्के रंग के होना चाहिए, ये एक मेन पॉइंट है। दूसरा क्या है, गर्मी में हल्के पर्दों का यूज करना चाहिए। गर्मी में क्या करना चाहिए, हल्के पर्दों का यूज करना चाहिए। और दूसरा तीसरा क्या है, ठंडी में गहरे रंग के पर्दों का यूज करना चाहिए। गर्मी में हल्के रंग के पर्दों के यूज करने से क्या होगी, थोड़ी सी गर्मी कम लगेगी। क्यों? क्योंकि जो हल्का रंग होता है वो प्रकाश का परावर्तन करता है और जो गहरे रंग होते हैं वो क्या करते हैं, वो धूप को, प्रकाश को अवशोषित कर लेते हैं, अपने अंदर समाहित कर लेते हैं, जिससे क्या होता है, गर्मी लगती है। जैसे हम ठंडी के मौसम में गहरे कलर का वस्त्र पहनते हैं और गर्मी में हल्के कलर का वस्त्र पहनते हैं, सेम सेम यही दिया गया है यहाँ भी कि क्या होगा, गर्मी में हल्के कलर के पर्दों का यूज करेंगे तो कम गर्मी लगेगी। क्यों? क्योंकि ये प्रकाश का परावर्तन कर देते हैं। और तीसरा क्या है, ठंडी में गहरे रंग के पर्दों का यूज करना चाहिए। क्यों करना चाहिए? क्योंकि ये प्रकाश को अपने में अवशोषित करते हैं। चौथा पॉइंट क्या है, बच्चों के रूम में गहरे एवं चटक रंग का प्रयोग करना चाहिए। अगर हम बच्चों के रूम के लिए कर्टन्स लेने गए हैं, परचेज कर रहे हैं, तो हमें एक पॉइंट ध्यान रखना चाहिए, वो क्या है कि बच्चों के रूम के लिए हमेशा गहरे और चटक रंगों का प्रयोग करना चाहिए। पांचवा है, छोटे कमरों में हल्के रंग का यूज करना चाहिए। जो अगर बहुत छोटे छोटे रूम हैं, जो रूम बना है वो बहुत छोटा है, तो हम उसमें क्या लेंगे, उसमें कौन सा पर्दा लगाएंगे, हल्के कलर के पर्दों का अगर हम यूज करेंगे तो वो थोड़ा सा बड़ा दिखेगा। छठा क्या है, बड़े रूम में गहरे रंग के पर्दों का प्रयोग करेंगे। अगर हमारा रूम बड़ा है तो हम गहरे रंग के पर्दों का यूज करेंगे। सातवां क्या है, शयन कक्ष में हल्के कलर का यूज करेंगे। जैसे शयन कक्ष में क्या होता है, लाइट कौन सा होता है, ज़ीरो वाट का लाइट को हम यूज करते हैं, उसी तरह से शयन कक्ष में हल्के कलर के पर्दों का यूज करेंगे। आठवां क्या है, कमरों की दीवार चित्रित हो तो सादे पर्दे का यूज करेंगे। अगर हमारे कमरों की दीवार में कोई डिज़ाइन वगैरह नहीं बनी है, बहुत जगह आप लोग देखे होंगे कि कमरों की दीवारें में क्या बनी होती है, ऐसे फूल पत्तियाँ कुछ भी डिज़ाइन बन बना दिया जाता है, पक्षियों को बना दिया जाता है। तो अगर सादे जो जो दीवार है, जो रूम की दीवार है, जो हमारे घर की दीवार है, अगर वो सादा है, उस पर कोई भी पेंटिंग, कोई भी चित्र, कोई भी कुछ भी नहीं किया गया है, तो हम क्या करेंगे, तब तो हम तब तो हम फूल वाले कुछ भी ले सकते हैं, चित्रित पर्दे ले सकते हैं जिसमें फूल पत्तियाँ कुछ भी जानवर वगैरह कुछ भी बने हो, तब तो हम ऐसा लगा सकते हैं। लेकिन अगर हमारी दीवारें चित्रित हैं, उस पर कुछ भी चित्र वगैरह बना है, डिज़ाइन बना है, तो हम क्या करेंगे, हम सादे पर्दों का यूज करेंगे।
ये कुछ इम्पॉर्टेंट पॉइंट है, इसलिए मैंने यहाँ पे इसको ऐड कर दिया है, इसको भी जानना ज़रूरी है। नौवां क्या है, दीवार की लंबाई छोटी हो तो लंबी डिज़ाइन वाले पर्दों का यूज करते हैं। दीवार की अगर लंबाई छोटी है, जो हमारे रूम की दीवार है उसकी लंबाई अगर छोटी है तो हम कैसे पर्दों का यूज करेंगे, लंबे डिज़ाइन वाले पर्दों का यूज करेंगे। फॉर एग्जांपल जैसे हम पढ़ते हैं, इसी में हम पढ़ेंगे, TXTILE में ही पढ़ेंगे, जो छोटी लड़कियां होती हैं, छोटी महिलाएं होती हैं, उन्हें कैसे वस्त्र पहनने चाहिए, तो लंबे डिज़ाइन वाले वस्त्र पहनने चाहिए। इससे क्या होता है, वो थोड़ी सी लंबी दिखेंगी और पतली दिखेंगी। इसी तरह से इसमें क्या है, दीवार अगर छोटी है, दीवार की लंबाई छोटी है तो लंबे डिज़ाइन वाले पर्दों का यूज करेंगे। दसवां क्या है, कालीन, डार्क बेड शीट, सादे पर्दों का प्रयोग करेंगे। अगर हमारे रूम में कालीन बिछा है या फिर डार्क कलर के बेड शीट है तो हम कैसे पर्दों का यूज करेंगे, तो हम सादे पर्दों का यूज करेंगे। ग्यारहवां क्या है, पुरुषों के रूम में बड़े नमूने वाले पर्दों का यूज करेंगे। पुरुषों के रूम में, पुरुषों के रूम में कैसे पर्दों का यूज करेंगे, तो बड़े नमूने वाले पर्दों का यूज करेंगे। बारहवां क्या है, इलेवन ट्वेल्व क्या है, स्त्रियों के रूम में पर्दों की छोटी डिज़ाइन का यूज करते हैं। जो स्त्रियों के रूम में पर्दे लगेंगे उस पर छोटी छोटी डिज़ाइंस होनी चाहिए। और तेरहवां क्या है, बेबी बॉय के लिए कार्टून्स वाले पर्दे यूज़ करेंगे। जैसे क्या हो गया, छोटा भीम, निंजा हथौड़ी, जो कार्टून उसे पसंद हो उस कार्टून्स के हम पर्दे यूज़ करेंगे बेबी बॉय के रूम में। और बेबी गर्ल के लिए कौन सा यूज करेंगे, teddy bear, dolls, basket doll, जो भी डॉल आती हैं उसको हम उसके लिए यूज करेंगे। ये क्या हो गया, ये तो हो गए पर्दे हम किस लिए यूज करते हैं, इसके किस कुछ पॉइंट हैं और पर्दों का चुनाव करते टाइम किस चीज़ का ध्यान रखना चाहिए उसके कुछ पॉइंट ये हैं। अब हम देखेंगे टाइप ऑफ कर्टन्स, पर्दों के प्रकार के बारे में हम देखेंगे। अब हम देखेंगे पर्दों के प्रकार के बारे में, कितने प्रकार के पर्दे होते हैं इसको देखेंगे। पहला क्या है, पहला है ड्रेपरी, पर्दों के प्रकार। पहला में क्या आएगा, पहला है ड्रेपरी। ड्रेपरी नाम सब लोगों ने सुना होगा, जो बुक पढ़ते होंगे वो तो सुने होंगे, जो बुक पढ़े होंगे, जो मैनेजमेंट की बुक पढ़ते होंगे वो सुने होंगे। क्या सुने होंगे, ड्रेपरी। ड्रेपरी क्या होता है, ये एक सिंपल सा पर्दा होता है, उसके ऊपर क्या किया जाता है, उसकी खूबसूरती को बढ़ाने के लिए उसके ऊपर से मोतियों की लड़ियाँ या फिर सितारे, मोती, स्टोन्स, किसी भी चीज़ की लड़ी ऊपर से लगा दिया जाता है। ये क्या होता है, पर्दे के ऊपर अलग से लगाया जाता है। हम सामान्य पर्दे लगाते हैं, जो हमारा सामान्य पर्दा होता है, जो हम डेली यूज़ करते हैं पर्दे, उस पर्दे के ऊपर से ड्रेपरी को लगाया जाता है। और ये होता क्या है तो मोती, सितारा या फिर स्टोन्स की लड़ियाँ होती हैं, जिसके घर में जितने मेंबर हैं उनके मेंबर के जो भी जो भी उनकी चॉइस होती है, जो उनका फेवरेट चीज़ होता है, वो अपने हिसाब से लगा लेते हैं। इसमें क्या किया जाता है, पर्दे के ऊपर से अलग से लगाया जाता है। ड्रेपरी में क्या किया जाता है, पर्दे के ऊपर से अलग से लगाया जाता है, अलग से लगाया जाता है। और ये होता क्या है तो ये स्टोन, सितारे, सितारा या फिर मोती की मोती की लड़ियाँ होती हैं। इससे क्या होता है, इससे पर्दे की खूबसूरती और ज़्यादा बढ़ जाती है। यही होता है बस। ड्रेपरी क्या होता है, इसमें ड्रेपरी पूछा गया, ड्रेपरी क्या होता है, पर्दे के ऊपर से लगाया जाता है अलग से। ये सजावटी वाला होता है या फिर डिज़ाइंस वाला होता है, कपड़ा होता है। अपने आपने पहले एक पर्दा लगाया है, उसके ऊपर से एक अलग पर्दा, जैसे कि मोती की लड़ियाँ, स्टोन्स लगा दिया जाता है। अब इसको हम फिगर बनाकर समझेंगे कि क्या होता है। मान लो ये हो गया हमारा गेट, अब यहाँ से क्या लगा है, यहाँ से लगा है हमारा पर्दा, ये हो गया हमारा पर्दा। अब इसी पे क्या लग जाता है, इसी पे ये सजावटी वाला जो ड्रेपरी है इसी के ऊपर से लगा दिया जाता है। सब लोगों ने देखा होगा मूवी वगैरह में, सब लोगों ने देखा होगा। ये क्या होता है फिर से एक बार समझ लेते हैं हम। ड्रेपरी क्या होता है, पर्दे के ऊपर से लगाया जाता है। ये एक सजावटी कपड़ा होता है, कुछ भी होता है सजावट के लिए लगाया जाता है। पर्दे के पर्दे का जो आकर्षण है वो और ज़्यादा बढ़ जाए। और इसमें क्या होता है, स्टोन, सितारा या मोती की लड़ियाँ होती हैं। अब हम अगला देखेंगे, अगला क्या होता है, कार्निस। दूसरा क्या है, कार्निस। कार्निस क्या होता है, या ये किसी भी धातु का बना होता है, प्लास्टिक का भी हो सकता है, लोहे का हो सकता है, किसी भी चीज़ का ये बना होता है। ये क्या होता है, एक सजावटी सामान ये भी होता है। ये कहाँ पर लगाया जाता है, या लकड़ी, प्लास्टिक किसी भी चीज़ का हो सकता है। सुंदर अलंकृत आकृत होती है। जहाँ पर हमने पर्दा बांधा था वहाँ पर जो पाइप लगा होता है उस वो दिखे ना, इस चीज़ के लिए ये लगाया जाता है। अभी हम जब फिगर बनाएंगे तो उसमें देख लेंगे कि ये लगता कहाँ है। ये क्या होता है, ये लकड़ी या प्लास्टिक का होता है। किसका होता है, लकड़ी, लकड़ी या फिर प्लास्टिक का होता है।
और ये होता क्या है, तो ये सजावटी या अलंकृत आकृत होती है। ये क्या होता है, अलंकृत, अलंकृत आकृति होती है। और इसे लगाया किस लिए जाता है, तो जब जब हम पर्दे लगाते हैं वहाँ पे जो पाइप लगता है, जो स्क्रू लगता है या डोरी लगती है, कुछ भी लगती है, वो दिखे ना इसलिए लगाया जाता है। इसे किस लिए लगाया जाता है, पहले हम जान लेते हैं। कार्निश होता क्या है, लकड़ी, प्लास्टिक किसी भी धातु का बना हुआ होता है और ये होता क्या है, अलंकृत आकृति होती है। और इसे लगाते किस लिए हैं, पर्दे के, पर्दे का पाइप, स्क्रू, डोरी ना दिखे, इसलिए हम क्या लगाते हैं, इसलिए हम कार्निश लगाते हैं। अब इसको हम फिगर बनाकर देखेंगे ये कैसा होता है। ये मान लो क्या हो गया, ये हो गया हमारा गेट। अब क्या होता है, यहीं पर हम क्या लगाते हैं, पर्दा लगाते हैं। ऐसे एक पाइप आती है, दोनों साइड क्या होता है, स्क्रू लगा हुआ होता है, यहीं से हम पर्दा लगाते हैं। लेकिन इसमें क्या बोला गया है कि लकड़ी, प्लास्टिक किसी भी धातु का बना हुआ हो सकता है और क्या होता है, अलंकृत आकृत होती है। इसमें क्या होता है, पर्दे का पाइप, स्क्रू या डोरी ना दिखे इसलिए क्या लगाया जाता है, इसलिए कार्निश लगाया जाता है। तो आप लोगों ने देखा होगा जो गाँव के घर होते हैं, पहले ज़माने के जो भी घर दिखेंगे आपको, उसमें जब दरवाजे पर जाएंगे हम तो किसी भी डिज़ाइन का ऐसे बना हुआ दिखता है। और इसी के अंदर से क्या होता है, इसी के अंदर ये जो पाइप गई है इसी में से क्या लगाया जाता है, पर्दे को लगा दिया जाता है। कैसे बना हुआ होता है, ये मान लो हमारा गेट है, इसी गेट के ऊपर ही किसी भी डिज़ाइन का ये बन सकता है। ये है हमारा गेट, यहाँ बन जाएगा कार्निश। ये किसी भी डिज़ाइन का बन जाता है। आज भी गांव के घरों में जो पुराने घर हैं, अभी तो नए घरों में नहीं है, लेकिन जो पुराने घर हैं वहाँ पे ये डिज़ाइन आपको ज़रूर देखने को मिल जाएगी। ये क्या होता है, ये होता है कार्निश। अब क्या करेंगे हम, इसी के, ये तो ऊपर दरवाजे पे बना होता है, इसी के अंदर से क्या होता है, इसमें पीछे जगह होती है, ये आगे ऐसे दिखता है पीछे, लेकिन इसमें जगह होती है। इसी में क्या किया जाता है, यहीं से इसके अंदर से ही हम पर्दे को लगा देते हैं। तो क्या होता है, हमारे जो पर्दे में स्क्रू या डोरी या कुछ भी लगा है वो दिखता नहीं है। किसके कारण नहीं दिखता है, तो जो कार्निश लगा है इसी के कारण ये दिखता नहीं है। ये हो गया दूसरा, सबको समझ में आ गया होगा कार्निश क्या होता है, लकड़ी या प्लास्टिक का बना हुआ अलंकृत डिज़ाइन होती है, आकृत होती है। ये क्या करती है, डोरी, स्क्रू या पर्दे का कुछ भी कोई भी आइटम ना दिखे जहाँ से हम पर्दे लगा रहे हैं, इसी का ये काम करता है। इतना मैं रहने देती हूँ उसको और मिटा देती हूँ। अब देखते हैं तीसरा क्या आता है।
तीसरे में क्या है, तीसरे में आ जाएगा स्वेगयोम कास्केट। क्या आएगा? स्वेग योम कास्केट। स्वेगयोम कास्केट क्या होता है? ये क्या होता है? कास्केट। स्वैग्योम कास्केट क्या होता है? इसमें भी कार्निश लगा हुआ होता है। अभी हम देखेंगे कि इसमें कैसे लगा होता है। इसमें क्या होता है? ये सोएग्योम कास्केट कहलाता है। इसमें पर्दे के किसी, इसमें क्या होता है, ये सोएग्योम कास्केट कहलाता क्यों है, क्या होता है, इसमें पर्दे को किसी डिज़ाइनर डोरी से या डिज़ाइनर पिन से बांध दिया जाता है या पिन लगा दिया जाता है और उसके ऊपर क्या लगा हुआ होता है, उसके ऊपर उसके ऊपर कार्निश लगा हुआ होता है। ये क्या होता है, इसमें सजावटी पिन लगा देते हैं या फिर रिबन से बांध देते हैं। कई बार एक ही कलर का पर्दा लगा दिया जाता है, फिर इससे स्वेग सेट कर दिया जाता है ऊपर से। इसमें क्या होता है, सोएग्योम कास्केट में क्या होता है, इसमें पर्दे को पर्दे को डिजाइनर डिजाइनर पिन या रिबन से पिन या रिबन से बांध दिया जाता है। और इसमें क्या होता है, कई बार एक ही कलर का होता है जो स्वैग होता है और जो उसका पर्दा होता है, जो स्वैग एवं कास्केट होता है, कई बार एक ही कलर के पर्दे पे स्वैग कास्केट अलग एक ही यूज होता है और कई बार अलग-अलग पर्दा अलग होता है और कास्केट अलग यूज होता है। क्या होता है इसमें, कई बार कई बार एक ही कलर का, एक कलर का पर्दा प्रयोग करते हैं और कभी-कभी पर्दा अलग कलर का, अलग रंग का और कास्केट अलग कलर का लगाते हैं। यहाँ से क्वेश्चन आया था कि जो सोएगम कास्केट होता है ये क्या होता है, इसमें पर्दे को डिज़ाइनर पिन या रिबन से बांध दिया जाता है और क्या होता है, कई बार एक ही कलर का पर्दा और कास्केट होता है और कई बार पर्दे का कलर अलग होता है और कास्केट का कलर अलग से लगाया जाता है। मेन जो होता है इसमें यही इतना है कि क्या होता है, इसमें पर्दे को डिजाइनर पिन या फिर रिबन से बांध दिया जाता है, उसके ऊपर से कास्केट को लगा दिया जाता है। अब हम देखेंगे इसमें, इसमें कैसे क्या होता है, कैसे कास्केट बनाया जाता है। इसमें क्या होता है, इसमें भी कार्नेस का यूज़ किया जाता है। मान लो कि ये क्या हो गया, ये हो गया हमारा गेट, ये क्या हो गया, ये हो गया हमारा गेट। इस पे क्या लगा होगा, पहले यहाँ से कार्नेस लगा हुआ होगा। मान लो कि इस डिज़ाइन में इसमें कार्निश, जैसे यहाँ पे कार्निश लगा हुआ है, ये धातु का हो सकता है, प्लास्टिक का हो सकता है या फिर लकड़ी का हो सकता है। इसमें भी क्या होगा, इसमें भी कार्निश लगा हुआ होगा। उसके बाद क्या किया जाता है, कार्निश लगा हुआ होता है। आप लोगों ने ऐसे पर्दे देखे होंगे, ऐसा पर्दा सबने देखा होगा। यहीं से क्या किया जाता है, इसे रिबन या पिन की सहायता से बांध दिया जाता है। ये क्या होता है, यही हो गया स्वैग। स्वैग एवं कास्केट में क्या होता है, ये कार्निश हो गया और ये क्या हो गया, स्वैग हो गया। समझ में आ गया सबको क्या होगा। इसमें स्वैग को सेट कर दिया जाता है, इसमें ऊपर से भी लगा सकते हैं या फिर इसको ऊपर से भी लगा सकते हैं स्वैग को, या फिर इसी में सेट कर सकते हैं। इसमें कार्निश भी लगा हुआ होता है। ये हो गया स्वैग एवं कास्केट। इसमें मेन क्या है, इसमें पर्दे को डिज़ाइनर पिन या रिबन से बांध देते हैं। इसको ऊपर से भी लगा सकते हैं स्वैग को, या फिर उसी के कलर का भी लगा सकते हैं, जैसा हम चाहे वैसा इसमें कर सकते हैं। अब हम अगला देखेंगे, अगला क्या है, ब्लाइंड वेनिस। अगला क्या है, ब्लाइंड वेनिस। ये सब क्या है, ये भी पर्दे के प्रकार हैं। इसमें क्या होता है, इसको वेनेशियल ब्लाइंड भी कहते हैं। इसमें क्या होता है, जब रस्सी को खींचा जाता है, इसमें क्या होता है, इसमें प्लास्टिक की, कांच की, किसी भी चीज़ की प्लेट होती है। इसमें क्या होता है, जब रस्सी को हम खींचते हैं तो प्लेट अपने आप ऊपर उठ जाता है, और जब रस्सी को छोड़ देते हैं तो क्या होता है, प्लेट अपने आप पर्दे के रूप में बन जाता है। ये क्या होता है, ब्लाइंड वेनिस। इसे क्या कहा जाता है, इसे कहा जाता है वेनेशियल ब्लाइंड। इसे और क्या कहते हैं, वेनेशियल, वेनेशियल ब्लाइंड। इसका दो नाम है, दोनों नाम याद कर लेते हैं हम। कहते हैं। इसमें क्या किया जाता है, इसमें कांच की या प्लास्टिक के क्या लगे हुए होते हैं, प्लेट लगे हुए होते हैं। इसमें कांच, प्लास्टिक प्लास्टिक की परतें लगी हुई होती हैं। क्या लगी हुई होती हैं? ब्लेड लगी हुई होती हैं, ब्लेड लगी होती हैं। और क्या होता है, जब हम रस्सी खींचते हैं तो क्या होता है, ब्लेड खुल जाता है। क्या होता है, जब हम रस्सी खींचते हैं तो ब्लेड अपने आप ऊपर चला जाता है और जब हम रस्सी छोड़ देते हैं तो ब्लेड अपने आप नीचे आ जाता है। इसमें कहाँ पे ये यूज होता है, तो ये कहाँ पे यूज होता है, होटल में, मॉल में या फिर रेस्टोरेंट में यूज होता है। ये होटल, होटल, मॉल या फिर रेस्टोरेंट में। इसमें होता क्या है, रस्सी खींचने पर, रस्सी खींचने पर ऊपर उठता है और रस्सी छोड़ने पर नीचे आ जाता है। क्या आ जाता है, वही जो उसमें ब्लेड लगे हुए होते हैं। अब इसका हम फिगर बनाकर देखेंगे ये पर्दा कैसा होता है। ये मान लो गेट है, इसमें क्या लगे होंगे, इसमें ब्लेड लगे हुए होंगे। जैसे कूलर में ब्लेड लगा हुआ होता है, सेम इसमें भी कांच या किसी भी चीज़ के क्या लगे होंगे, ब्लेड लगे होंगे। जब यहाँ से रस्सी खींचा जाता है, यहीं से एक रस्सी निकला होगा, जब ये रस्सी खींचते हैं तो क्या होता है, ब्लेड अपने आप ऊपर चला जाता है, ये खुल जाता है और जब रस्सी छोड़ देते हैं तो ये क्या होता है, पर्दे के रूप में ढक जाता है। ये एक एक ये क्या है, ये ब्लेड होते हैं। ये क्या हो गया, ब्लाइंड बेनिस हो गया। इसका दूसरा नाम क्या है, बेनिशियल ब्लाइंड है। ये इंपॉर्टेंट है, इसको याद भी करना पड़ेगा। इसमें क्या होता है, इसमें कैसे ब्लेड लगे होते हैं, कांच या प्लास्टिक के ब्लेड ब्लेड लगे हुए होते हैं। ये यूज कहाँ पे किया जाता है, ये होटल, मॉल या रेस्टोरेंट में यूज किया जाता है। इसमें क्या होता है, रस्सी खींचने पर पर्दा अपने आप ऊपर उठ जाता है और रस्सी छोड़ने पर पर्दा अपने आप नीचे गिर जाता है। तो ब्लेड किसमें यूज होता है, वेनेशियल ब्लाइंड में ब्लेड का यूज करते हैं। अब हम अगला देखेंगे, पांचवा क्या है, पांचवा है अपहोस्ट्री। अपहोस्ट्री, अपहोस्ट्री क्या होता है इसके बारे में देखेंगे। इसको क्या कहते हैं, अपहोस्ट्री मीन्स होता क्या है, गद्देदार फर्नीचर होता है। अपहोस्ट्री मीन्स क्या होता है, गद्देदार, गद्देदार फर्नीचर।
अपहोल्स्ट्री किसको कहते हैं? तो जो गद्देदार फर्नीचर होते हैं उसका जो कवर होता है उसी को क्या कहते हैं? अपहोल्स्ट्री कहते हैं। इसमें क्या होता है, फर्नीचर पर डालने वाले कपड़े को ही क्या कहते हैं? अपहोल्स्ट्री कहते हैं। फर्नीचर पर, फर्नीचर पर डालने वाले या फिर उसके कवर को या फिर डालने वाले को, जैसे क्या होता है सोफे पे ऊपर से डालने का कवर आता है, सेम वही होता है अपहोल्स्ट्री। सोफे का कवर ही है अपहोल्स्ट्री। इसमें क्या होता है, फर्नीचर पर डालने वाले कपड़े को क्या कहते हैं? अपहोल्स्ट्री कहते हैं। ये किसमें आया है? अपहोल्स्ट्री कहते हैं। ये किसमें आया है? या पीजीटी और नेट दोनों में पूछा गया है, पीजीटी में भी पूछा गया और नेट में भी ये आया है। अपहोल्स्ट्री किसे कहते हैं? अपहोल्स्ट्री में होता है गद्देदार फर्नीचर। इसमें क्या होता है, फर्नीचर पर डालने वाले कपड़े को क्या कहते हैं? अपहोल्स्ट्री कहते हैं। ये थोड़ा मोटा कपड़ा होता है और थोड़ा भारी भी होता है। ये कैसा होता है? थोड़ा मोटा होता है, मोटा होता है और क्या होता है? भारी भी होता है। जो सोफे का कपड़ा होता है जो ऊपर से हम डालते हैं वो क्या होता है? अपहोल्स्ट्री होता है। उसका कपड़ा कैसा होता है? मोटा भी होता है और कैसा होता है? थोड़ा सा भारी भी होता है। और ये क्या होता है, इसको फर्नीचर ढकने के लिए कसते हैं। इसमें क्या होता है, बस इतना ही हम जान लें, इतना बहुत है। और किस इसमें क्या किया जाता है, इसको फर्नीचर ढकने के लिए कसा जाता है। इसको क्या किया जाता है, फर्नीचर, फर्नीचर ढकने के लिए कसा जाता है। जैसे क्या है, जैसे आएगा इसमें सोफे का कवर, ये क्या हो गया, ये हो गया अपहोल्स्ट्री। अब हम अगला देखेंगे, अगला क्या होता है, अगला है लैम्ब्री क्वीन। अब हम देखेंगे अगला लैम्ब्री क्वीन। अब हम देखेंगे लैम्ब्री क्वीन क्या होता है। लैम्ब्री क्वीन भी किसकी तरह होता है, सोएगियम कास्केट की तरह ही होता है। इसका टू कॉपी है ये, जो लैम्ब्री क्वीन है ये किसका टू कॉपी है, तो ये सोएगियम कास्केट का टू कॉपी है। इसमें क्या होता है, इसमें क्या होता है, ये मान लो ये हो गया गेट, ये हो गया गेट। इसमें भी क्या लगा हुआ होता है, कार्निस लगा हुआ होता है। उसके बाद इसमें लैम्ब्री क्वीन लगता है, इसमें भी ऊपर से लगता है और सोएग्यूम कास्केट में। अभी मैं दोनों में अंतर बता दूंगी तो आप लोगों को समझ में आ जाएगा, और अंतर नहीं बताऊंगी तो आप कंफ्यूज हो जाओगे। लैम्ब्री क्वीन क्या होता है, इसमें क्या होता है, ये मान लो हो गया कार्निस, ये क्या हो गया, ये हो गया कार्निस। कार्निस किसका होता है, तो प्लास्टिक का होता है या फिर लकड़ी का, किसी भी धातु का, जिसके पास जैसा बजट हो वैसा बनवाते हैं। ये क्या हो गया, ये हो गया कार्निस। कार्निस डिजाइनर भी होता है। मैं यहाँ पे सिंपल बना दी हूँ, मान लो कि यहाँ पर फूल पत्तियाँ कुछ भी बनाई। ये क्या हो गया, ये हो गया कार्निस। अब मैं दिखाऊंगी आप लोगों को कि जो, जो लैम्ब्री क्वीन होता है वो कहाँ पर लगता है। यहीं से जो ये लटका हुआ होता है ये क्या होता है, ये है लैम्ब्री क्वीन। आप लोगों ने देखा होगा, इस टाइप के पर्दे को देखा होगा। ये मान लो ये हमारा सीधा पर्दा हो गया, ये क्या है, ये हो गया पर्दा, और ये क्या लगा है, लैम्ब्री क्वीन, और ये क्या है, ये है कार्निस। जो इसमें लैम्ब्री क्वीन होता है वो कैसा होता है, सीधा झालर होता है। लैम्ब्री क्वीन क्या होता है, सीधा झालर होता है, सीधा झालर होता है। और ये भी कहाँ से लगाया जाता है, ये भी ऊपर से लगाया जाता है। जैसे हम सोएग्यूम कास्केट को लगाते हैं, सेम इसको लगाते हैं। ये पर्दा हो गया, ये क्या हो गया, लैम्ब्री क्वीन हो गया, ये क्या हो गया, कार्निस हो गया। ये तो हो गया लैम्ब्री क्वीन। लैम्ब्री क्वीन क्या होता है, सीधा झालर होता है, उसको भी पर्दे के ऊपर से लगाते हैं। इसको कहाँ लगाते हैं, पर्दे के, पर्दे के ऊपर ही लगाते हैं। यहाँ तक समझ में, ये वाला पॉइंट समझ में आ गया होगा सबको। लैम्ब्री क्वीन क्या होता है, सीधा झालर होता है, इसको भी पर्दे के ऊपर से लगाते हैं। इसमें भी क्या लगा होता है, कार्निस होता है, जहाँ पर भी हम पर्दे लगाते हैं। और क्या होता है, लैम्ब्री क्वीन झा कार्निस हो तब भी सही, नहीं हो तब भी सही, लेकिन ये क्या होता है, जो लैम्ब्री क्वीन है ये क्या होता है, सीधा झालर होता है। ये पर्दा हो गया, ये लैम्ब्री क्वीन हो गया और ये कार्निस हो गया। अब मैं दिखाती हूँ सोएग्यूम कास्केट और लैम्ब्री क्वीन में अंतर क्या है। यहाँ पर बना देती हूँ सोएग्यूम कास्केट। अब इसका फिगर बनाएंगे। ये किसका फिगर हो गया, ये हो गया लैम्ब्री क्वीन का। अब सोएग्यूम कास्केट का फिगर बनाएंगे। ये हो गया पर्दा, ये क्या हो गया, ये हो गया पर्दा, और ये क्या हो गया, ये हो गया कार्निस। यहाँ पर थोड़ा सा डिजाइनर कार्निस बना देते हैं। ये क्या हो गया, ये हो गया कार्निस।
उसके बाद हम क्या बनाएंगे, अब स्वैग बनाएंगे। स्वैग कैसा होता है, ये तो हो गया कार्निश। अब यहाँ से जो ऐसे निकला हुआ होगा, यहाँ से इस टाइप के पर्दे सबने देखे हुए होंगे। यहाँ पे क्या किया जाता है, यहाँ पे डोरी या फिर क्या किया जाता है, यहाँ पे डिज़ाइनर पिन द्वारा बांध दिया जाता है। जो इस तरह के पर्दे होते हैं उसे क्या कहते हैं, उसे कहते हैं स्वेगियम कास्केट। ये कैसा झालर इसमें लगा हुआ होता है, इसमें तिरछा झालर लगा होता है। मैं यहाँ पर ये जो बना है इसको थोड़ा सा सिंपल बना देती हूँ, तब समझ में आएगा। ये हो गया। ऐसे पर्दे सब लोगों ने देखा होगा। इसमें मैं कार्निश नहीं बनाऊंगी, इसमें कार्निश नहीं बनाऊंगी। ये क्या हो गया, ये हो गया लैम्ब्री, ये हो गया स्वेगियम कास्केट। ये कहाँ हो गया, ये हो गया स्वेग कास्केट हो गया। इसमें क्या होता है, इसमें जो भी पर्दे होते हैं उसको पिन की सहायता से या रिबन की सहायता से यहाँ पर बांध देते हैं और यहाँ से कुछ इस टाइप का, ये इस टाइप का इसमें आकार बन जाता है। और ये क्या होता है, ये बहुत ही सुंदर लगता है। और अगर इसमें क्या होता है, इसमें अगर कार्निश बनाएंगे हम, इस टाइप के भी कार्निश बना सकते हैं, जैसे उसमें बना है इस टाइप के भी कार्निश बना सकते हैं हम। अगर बनाएं तो सही है, नहीं बना हो तो भी सही है। ये क्या हो गया, ये हो गया कार्निश। ये अंतर होता है। स्वेगियम कास्केट कैसा होता है, तो ये तिरछा झालर होता है, इसे पिन या रिबन की सहायता से बांध देते हैं। वहीं पर जो लैम्ब्री क्वीन होता है वो क्या होता है, वो सीधा झालर होता है, पर्दे के ऊपर से लगाया जाता है इसको। ये दोनों में अंतर है। अब सबको समझ में आ गया होगा। अब हम देखेंगे अगला पॉइंट। अगला क्या है, चिक। चिक पर्दा क्या होता है इसको देखेंगे। ये सबको समझ में आ गया होगा। तो अब इसको मिटाना पड़ेगा यहाँ से। अब हम देखेंगे चिक। चिक कौन सा पर्दा होता है इसको देखेंगे। चिक कौन सा पर्दा होता है, तो ये कपड़े से बना हुआ पर्दा नहीं होता है। इसका जो मेन पॉइंट है वो क्या है, ये कपड़े से बना हुआ पर्दा नहीं होता है, ये बांस की पतली फट्टियों से बना हुआ होता है। पतले पतले टुकड़े काट लिए जाते हैं उससे बनता है, या फिर किससे बनता है, या फिर सीख से बनता है। ये सीख वाली झाड़ू जो होती है उस सीख से बना हुआ पर्दा होता है। ये कैसा पर्दा होता है, ये कपड़े का पर्दा नहीं होता है। अब तक हमने जितना भी पर्दा पढ़ा था वो कैसा था, वो कपड़े का था, लेकिन इसमें क्या डिफरेंट है, ये क्या है, ये कपड़े का पर्दा नहीं है, कपड़े का पर्दा नहीं है ये। जब ये कपड़े का पर्दा नहीं है तो ये क्या होता है, ये बांस की पतली फट्टियों से, बाँस की पतली फट्टियों से या फिर सीक वाली झाड़ू के सीक से सीक से बनाया जाता है। और इसको बनाया कैसे जाता है, अभी हम ये भी देखेंगे। अब इसमें क्या होता है, इसमें क्या होता है, ये धागों से इसको एक समान जो बाँस की पतली फट्टियाँ होती हैं या फिर जो सीख के झाड़ू होते हैं उसको एक समान लेयर में लगा देते हैं। फिर किससे बांधते हैं उसको, धागे से हम बांध देते हैं। ये मान लो सीख हो गया, ये क्या हो गया, ये हमारा सीख हो गया। अब इसको कैसे बांधेंगे, इसको धागे की सहायता से हम बांध देंगे। अब इसको धागे की सहायता से यहाँ से ऐसे ऐसे इसको बांध देंगे। जब इसको हम बांध देंगे तो ये क्या हो जाएगा, एक में ये सब जुड़ जाएगा, ये खुलेगा नहीं। आप लोगों ने देखा होगा, जो भी गांव साइड के होंगे उनको पता होगा क्या होगा कि जब गर्मी का महीना रहता है, गांव में जो दादी लोग होती हैं पहले वो बनाती थी, क्या बनाती थी, जो सीख निकलता है गांव में, सीख होती है वो निकलती है, उसको लोग तोड़ के लाते हैं। फिर क्या बनाती हैं, इसी सीख से बेना बनाती हैं, जो पंखा, पंखे का काम करता है गर्मी में हवा, उससे हम हवा करते हैं। तो क्या होता है उसमें भी ठीक सेम टू सेम वही है, इसमें भी उसमें छोटा साइज़ बनाया जाता है, लेकिन ये पर्दा इसका बड़ा साइज़ बनता है। क्या होता है, बांस की फट्टियों या फिर सीख से कैसे इस टाइप से उसको पहले एक लाइन में बिछा लेते हैं, फिर क्या करते हैं उसको धागे से बांध देते हैं। और इसका प्रयोग कहाँ पर किया जाता है, तो इसका प्रयोग आश्रम या मठ में किया जाता है। कहाँ से किया जाता है इसका प्रयोग? इसका प्रयोग ज़्यादातर कहाँ पे किया जाता है, आश्रम में, आश्रम या फिर मठ में किया जाता है। या जो प्राकृतिक प्रेमी होते हैं वो अपने लॉन में इसका प्रयोग करते हैं। जो प्राकृतिक प्रेमी होते हैं, प्राकृतिक प्रेमी लोग इसका यूज कहाँ पर करते हैं, लॉन में करते हैं। ये क्या है, ये है चिक। और क्या होता है, ये अपने लॉन में करते हैं। ये पर्दे के रूप में भी यूज होता है और आसनी के रूप में भी यूज होता है। ये कहाँ पर यूज होता है, ये आसनी के रूप में भी यूज होता है, आसनी के रूप में और किसमें, पर्दे के रूप में, दोनों में ये यूज होता है।
चिक क्या होता है? कपड़े का पर्दा नहीं होता, ये बांस की पतली फट्टियों या फिर सीख वाली झाड़ू की सीख से बनाया जाता है। कैसे बनाया जाता है इसको? पहले सबको एक लाइन में कर लेते हैं, फिर धागे से उसको बांध दिया जाता है। जिसको लिखना हो वो लिख भी सकता है। मैं दोबारा बता रही हूँ क्या होता है। बांस की फट्टियों या फिर लाइन या फिर सीख, सीख को क्या किया जाता है, एक लाइन में हम रख लेते हैं। फिर क्या करते हैं, ये मान लो ये जो है ये सीख है, मैं यहाँ पे लिख भी देती हूँ, और ये क्या है, ये धागा है। धागे धागे से सीख को बांध दिया जाता है, तब उससे क्या बन जाता है, उससे पर्दा बन जाता है। ये पर्दे के रूप में भी यूज होता है और किस रूप में होता है, ये आसनी के रूप में। आसनी मीन्स क्या होता है, बैठने के रूप, बैठने या फिर चटाई के रूप में भी इसको यूज करते हैं। पूजा पर, पूजा करते टाइम जिस पर बैठा जाता है उसके रूप में भी ये यूज होता है। ये हो, ये तो हो गया चिक। अब हम क्या देखेंगे, अगला देख लेते हैं हम कासमेंट। ये हमारा लास्ट पर्दे का रूप है, क्या है, कासमेंट। कासमेंट यहाँ से क्वेश्चन हर बार पूछा गया है। ये इतना आसान भी नहीं है जितना आसान लग रहा होगा सुनने में, इतना आसान नहीं है। यहाँ से हर बार क्वेश्चन पूछा गया। कासमेंट क्या होता है, यह एक प्रकार का कपड़ा होता है, मोटा कपड़ा होता है और अपारदर्शी होता है। ये कैसा कपड़ा होता है, मोटा और अपारदर्शी। अपारदर्शी मीन्स क्या होता है, जो आर पार ना दिखे। कैस में, कासमेंट के कपड़े में सब लोगों ने प्रैक्टिकल के टाइम पर मेज पोस्ट या फिर बेड कवर सब लोगों ने बनाया होगा, जितने लोग होम साइंस पढ़ रहे हैं सबने बनाया होगा प्रैक्टिकल के टाइम पे, बीए में, पोस्ट ग्रेजुएशन में, पोस्ट ग्रेजुएशन में या फिर उसके आगे सब लोग इसका प्रयोग किए होंगे, सब जानते होंगे कासमेंट क्या होता है। मोटा होता है, इसका कपड़ा कैसा होता है, मोटा और अपारदर्शी कपड़ा होता है, कपड़ा होता है। इसमें क्या किया जाता है, इसमें बेड शीट बनाने के लिए, कढ़ाई करने के लिए TEXTILE के प्रैक्टिकल में इसको यूज किया जाता है। इसमें बुनाई घनी की जाती है, इसकी जो बुनाई होती है वो घनी की जाती है। इसमें क्या होता है, इसको किसके लिए यूज़ किया जाता है, पेंटिंग के लिए, पेंटिंग के लिए, बुनाई के लिए, बुनाई नहीं, इसको क्या बोलेंगे हम, कढ़ाई करने के लिए। और इसमें क्या होती है, कढ़ाई कैसी होती है, तो इसकी कढ़ाई घनी होती है। कैसा होता है कासमेंट, सब लोगों ने देखा होगा कैसा होता है। कार्टन टाइप में होता है, एकदम ऐसे ऐसे इसमें बहुत ज़्यादा सटे हुए होते हैं, ऐसे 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 देखने पे इस टाइप का लगा होता है ये बना वाला। और ये हर कलर का, येलो कलर का भी मिल जाता है, वाइट कलर का भी मिल जाता है। हम लोग जब ग्रेजुएशन में थे तो हम क्या किए थे, इस इस पे क्या किए थे हम लोग, ए, हमारे यहाँ पे क्या लगा था, मेज पोस्ट लगा था और हम लोग इस पे पेंट किए थे, पेंटिंग बनाए थे हम लोग। तो इसको सब लोगों ने इसको यूज किया होगा। कासमेंट ये हो गया, ये भी एक पर्दा है।
उम्मीद करती हूँ सबको ये क्लास समझ में आया होगा। और क्या है, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, यहाँ से एक पर्दे का वो ज़रूर पूछा जाएगा, tgt, pgt या फिर नेट का क्वेश्चन है। सो थैंक यू, मिलते हैं अगली क्लास में।